जय श्री महाकाल जय श्री महाकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल डॉक्टर रोंचों में बहुत बहुत स्वाकत है भार है बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का इतना प्यार और दुलार हमें प्रदान करने के लिए यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल पर च जो भी आपकी राहे वो जरूर लिखे हैं दोस्तों हम सकारत मुल जोतिश में विस्वास रखते हैं और किवल हमको पॉजिटिव अस्टोलोजी ही बतलाते हैं हम नेगिटिविटी से बहुत दूर रहना चाहते हैं और हम एक संचार का काम करना चाहते हैं कि लोगों में आत्म संकट के समय कैसे बहार आएं संकट से कैसे बहार आएं तो संकट से बहार आने कि कई सारी बाते आपको समझ बैसिकली पता होगा पर मैं फिर भी आज आपको बात करना चाहता हूं बहुत बैसिक बात करूँगा लेकिन बहुत ही काम की बात है होगी सबसे पहली बात जब भ को भी ठेस पोचे या वहाँ पर विवादित श्तथिया बने तो धेल रखे शांत रहे मन को शांत रखने की कोशिश करें जानता हो पीडाय होती है संकट का कोई परिभाशा नहीं है संकट कहीं से किसी वक्त भी आ सकता है क्योंकि वह भी एक दूर घटना है घटना है और कभी भी घबराएं नहीं बिल्कुल घबराने से न तो कुछ होने वाला है नहीं कुछ आप राप्त कर पाएंगे और नहीं आपके साथ कुछ होगा तो सबसे पहली बात है कि संकट के समय अपना धेर इनाख होए खुद को मोटिवेट करते रहें सब कुछ ठीक है सब कुछ ठीक है कि इसी न मनयगे, अब बहुआ बहूं के लिए खुर्दिशु केहरो मानटा, पजान, यह जान अपन को बदो ओक कुछ ही है जो बहुत खास होते हैं वहीलोग साथ देता हैं और बिल्कुल सही कि विपत्ती आदमी की सची होखात बताता कि मेरे साथ वागेमें कितने लोग खड़एं तो प्लीज दोस्तों इस बात को कभी he'm not पर चलने की खोशिश करें बस पुल मिलाकर मेरा यही उद्धेश आप से चोथी बात है शिकायत है किसी से नहीं करना शिकायत अगर करनी नहीं है उसके निवारण की बात सोची जाए मैं व्यक्तिकत संकट की बात करूँ एक सामुक संकट में शिकायत एक अलग विशे होगा शिकायत किसी बिल्कुल शिकायत एक अलग विशे होगा लेकिन हम खुद से शिकायत न करें या किसी शिकायते न करें या भाने या वहुत सी चीजे होती ही जब हमारे पर खराब समय आता है अर्तिक संकट हो गया, सारिरिक संकट हो गया या पारिवरिक संकट हो गया तो इन संकटों में किसी पर दोश न दोए दोस्त मड़ने से अच्छा है उसका उपचार क्या है उसका उपाई क्या है और उसे करें सोती वो पांची बात है कि जब आपका संकट समय आता है तो वो लालची लोग आप पर हावी हो जाते हैं आपको बहकाएंगे और आपका गलत फाइदा भी उठाएंगे तो इस और भी आप ध्यान दें दोस्तों पांची और आखरी चीछ जो आपको हमेशा याद रखनी चाहिए संकट के समय में कोई साथ नहीं देता हो आपको इश्वर साथ देता है इश्वर के माध्यम साबको सभी लोग साथ देने आपको जब भी संकट आए बिलकुल घबरा करना मत भूलिएगा प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें हमें सपोर्ट करते रहें तो जैश्री महाकाल जैश्री महाकाल